बच्चों, सौ शब्द प्रति मिनट गति का dictation. Dictation में आने वाले फ्रेजेस पहले आप लिखें। सार्वजनिक सभा में कड़ी कार्रवाई की जाएगी। गत सप्ताह पिछले एक डेढ़ महीने में अनुरोध कर रही है। सारी समस्याएँ महँगा हो रहा है। ऐसा लगता है कि आर्थिक स्थिति ध्यान में रखकर आवश्यकता तो इस बात की है कि आर्थिक नीतियाँ, मुद्रा स्फीति, देश की अर्थव्यवस्था, मूल्य सूचकांक। बच्चों, यही dictation आप सौ शब्द प्रति मिनट गति से दे रहा हूँ। <clears throat> यस, स्टार्ट। प्रधानमंत्री ने एक सार्वजनिक सभा में व्यापारियों को चेतावनी दी कि यदि आवश्यक वस्तुओं के भाव कम नहीं किए गए तो उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी और साथ ही यह कह दिया कि गत सप्ताह के दौरान आवश्यक वस्तुओं के भावों में थोड़ी गिरावट आई है। प्रधानमंत्री ने पता नहीं किन आधारों पर यह कह दिया कि आवश्यक वस्तुओं के भाव गिर रहे हैं, जबकि उनकी घोषणा बाजार में तो परिलक्षित हो नहीं रही है। <clears throat> चीनी के भाव में पिछले एक डेढ़ महीने में जो असाधारण वृद्धि हुई है, उस पर नियंत्रण पाने के लिए सरकार व्यापारियों से अनुरोध कर रही है, <clears throat> लेकिन वह सब बेअसर है। महँगाई सरकारी नीतियों का ही परिणाम है। इस मूल बात को दरगुजर करने से ही सारी समस्याएँ पैदा हो रही हैं। राजनीति और <clears throat> व्यापार व्यवसाय के बीच जो परोक्ष तालमेल है, उसी की वजह से चीनी के भाव बढ़ते हैं। अनाज महँगा हो रहा है, खाद्य तेलों के भाव आकाश छूने लगते हैं। ऐसा लगता है कि जब <clears throat> भाव आकाश छूने लगते हैं तो सरकार जनता के दुख दर्द की बात करने लगती है और जब बढ़े हुए भावों में थोड़ी कमी आ जाती है तो वह उसे अपनी उपलब्धि मानने लगती है।
वह यह बात तो भूल ही जाती है कि <clears throat> वृद्धि का कुछ अंश तो स्थायी हो ही जाता है। देश की पूरी अर्थव्यवस्था में अराजकता व्याप्त है और सरकार की आर्थिक नीतियाँ स्पष्ट नहीं होने से ही देश की आर्थिक स्थिति में इतनी <clears throat> गिरावट आई है। जब सरकार हर फैसला चुनाव को ध्यान में रखकर ही करती है तो ऐसी ही स्थिति पैदा होगी। उस पर प्रधानमंत्री की चेतावनी का कोई असर होने वाला नहीं है। आवश्यकता तो इस बात की है कि सरकार अपनी आर्थिक नीतियों की समीक्षा करे और उसमें देश के हालात को देखते हुए परिवर्तन करे। समस्याओं का फौरी समाधान ढूँढने से परेशानियाँ बनी रहेंगी, इस बात को भी समझने की आवश्यकता है। मुद्रास्फीति पर नियंत्रण का अभाव और <clears throat> फैसलों के पीछे राजनीति ने देश की अर्थव्यवस्था को इस सीमा तक बिगाड़ दिया और सरकार को असहाय और मूकदर्शक बना दिया है। <clears throat> सरकार की ढिलमिल व गलत नीतियों का परिणाम जनता को भोगना पड़ रहा है। बेकारी और अर्ध बेकारी बढ़ती जा रही है <clears throat> और महँगाई का बोझ लोगों का जीवन दूभर बना रहा है और सरकार बेखबर है। थोक या खुदरा मूल्य सूचकों के जो आंकड़े हैं वे यथार्थपरक नहीं हैं और उनके आधार पर जनता की तकलीफों को आंकने से सही तस्वीर सामने नहीं आती है। धन्यवाद।